हेलो दोस्तों, कैसे हैं सब? मैं हिमांशु स्वागत करता हूं आप सबका आपके अपने चैनल COMIC WORLD पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं Raj comics में Nagraj की world terrorism series में अगली comics mission critical. Operation surgery operation surgery में आपने पढ़ा कि Nagraj स्पेन से mamber ग्रुप के खात्मे के बाद इटली के लिए कूच करने वाला होता है कि तभी रास्ते में ब्रिटिश क्रिप्टोग्राफर की कुछ आतंकवादी हत्या कर देते हैं। मरने से पहले क्रिप्टोग्राफर रदरफोर्ड Nagraj को इंग्लैंड में आतंकी गतिविधियों के बारे में बताता है। उधर लंदन में डॉक्टर आसिफ पर आतंकवादियों की मदद करने का इल्जाम लगाया जाता है। पुलिस डॉक्टर आसिफ को अरेस्ट करके ले जा रही होती है कि उस पर एक आत्मघाती हमला होता है। आत्मघाती हमले में डॉक्टर आसिफ बच तो जाता है पर बुरी तरह घायल हो जाता है। लंदन पहुंचकर Nagraj लंदन आई पर विस्फोट करने की आतंकवादियों की चाल को नाकाम करता है। हमलावर आतंकवादी सभी डॉक्टर्स हैं। Nagraj को जानना है कि वाकई डॉक्टर आसिफ आतंकवादी है, साथ ही करना है आगे होने वाली आतंकी हमलों को भी नाकाम। ब्रिटेन में घोषित हो चुका है सिक्योरिटी टॉप लेवल अर्थात लेवल क्रिटिकल। इसमें आगे की कहानी जानने के लिए पढ़ें प्रस्तुत कॉमिक MISSION CRITICAL भाग दो। ब्रिटेन में हालात क्रिटिकल घोषित हो चुके थे। क्रिटिकल मतलब security alert top level. Airport, bus अड्डों, रेलवे स्टेशन जैसे स्थानों पर हाई सिक्योरिटी चेक था और Nagraj देख रहा था नागरिकों के आतंक से स्याह पड़े चेहरों को। कुछ लोगों की कुंद मानसिकता के कारण हजारों लोगों को कितनी मानसिक यातनाएं सहनी पड़ती हैं, है ना Nagraj? खनाक! उफ, ये क्या? स्कॉटलैंड और लंदन आई में घटी घटनाओं के कारण गुस्साए कुछ स्थानीय लोग विदेशी मूल के बिजनेस एस्टेब्लिशमेंट्स पर पथराव कर रहे हैं। उन्हीं का उछाला कोई पत्थर इधर आ लगा है। वापस जाओ, वापस जाओ। स्थानीय लोग ऐसी घटनाओं पर क्षोभ तो प्रकट कर सकने कर सकते हैं टेरा, मगर ऐसी हरकतें नहीं। ये काम शांतिपूर्वक विरोध कर रही भीड़ में शामिल कुछ एंटी सोशल एलिमेंट्स का हो सकता है। खैर जो भी है, उनसे निपटने के लिए पुलिस फोर्स है। पुलिस फोर्स हमारी सिक्योरिटी के लिए कुछ भी नहीं कर रही है, उल्टे हम लोगों को ही सख्ती से तलाशी का शिकार होना शिकार होना पड़ रहा है। जैसे ब्रिटेन में आतंकवाद हमारी वजह से आया है, ऐसा कुछ भी नहीं है। ये सच है, मैं डॉक्टर हूँ, लोगों ने मेरा क्लिनिक तोड़ दिया है, वो मुझसे इलाज नहीं कराना चाहते। क्रिटिकल के कानून पूरे ब्रिटेन वासियों पर लागू हैं, उन विदेशियों पर भी जो ब्रिटेन से ब्रिटेन में रह रहे हैं या व्यवसाय कर रहे हैं। मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि किसी के साथ कोई भेदभावपूर्ण व्यवहार नहीं किया जा रहा और तोड़फोड़ की किसी भी घटना को बर्दाश्त नहीं किया जा रहा। दोषियों की धरपकड़ की जा रही है। आपने सुना होगा कि Nagraj भी हमारे साथ है, वो भी तो विदेशी है। धैर्य व शांति बनाए रखने के लिए हमें आपका भी सहयोग चाहिए।
टेरा की नीली आंखों में उस वक्त अंगारे भरे हुए थे। बताओ, तुम लंदन आई की घटना के जिम्मेदार उस आतंकवादी की फिल्म क्यों बना रहे थे? मैं किसी आतंकवादी की नहीं, एक टूरिस्ट की फिल्म बना रहा था। ये मेरा पेशा है। उसने मुझे हायर किया था। टूरिस्ट अक्सर मुझसे वीडियोग्राफी करवाते हैं। मुझे उनकी मंशा का पता नहीं था। तुम्हारी शूट की हुई फिल्म के एक हिस्से में सिक्योरिटी गार्ड उसके हाथ में थमे टैडी को बिना चेकिंग के अंदर जाने दे रहा है। तुमने इस बात की रिपोर्ट क्यों नहीं की? मेरा इस पर ध्यान नहीं गया था। मैडम, इसके घर की तलाशी में ये चार बड़े टैडी मिले हैं और पांच टैडी पांच टैडी बियर की परचेज का ये बिल। ओ, पांचवा टैडी वही था जिसमें लंदन आई को उड़ाने की योजना थी। बोलो, पांचवा टैडी वही था? अचानक वो वीडियोग्राफर दीवार पर झपटा और अपना सिर दीवार पर पटकने लगा। हा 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 हा, मैं जानता हूं अब तुम मुझे टॉर्चर करोगे, पर तुम्हारा टॉर्चर मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकता। मैं मौत से नहीं डरता, मुझे मौत की परवाह नहीं। मैं जानता हूं यह समय मेरी जिंदगी के बिग बैंग का है। This this time there will be a bigger bang. Nagraj ने अपना शिकंजा सा हाथ उसकी गर्दन पर कस दिया। अभी तुम कितना भी चिल्लाओ, अभी तुम कितना भी चिल्लाओ, मगर फांसी के फंदे से, फांसी में, फांसी के फंदे में फंसे तुम्हारे गले में अब केवल हिचकी की ही आवाज निकलेगी। फिर तुमने मुझे इसे टॉर्चर करने से रोक क्यों दिया Nagraj? कोई फायदा नहीं था। उसके शब्दों की दृढ़ता ने मुझे समझा दिया था कि वो आसानी से टूटने वाला नहीं है, और अगर तुम्हारी यातनाओं से टूटा भी तो तब तक शायद इतनी देर हो चुकी होती कि हम दूसरी तबाही को रोक नहीं पाएंगे। टेरा, याद रखो कि ब्रिटेन इस वक्त बारूद के ढेर पर है और हमें वक्त रहते ही बारूद के इस ढेर को साफ करना है। यही तो चिंता का विषय है, क्योंकि इस वक्त अमेरिकी रक्षा मंत्री भी लंदन की औपचारिक यात्रा पर हैं। उनकी सुरक्षा की जिम्मेदारी भी एम आई फाइव पर है। उफ, अगर सांकेतिक भाषा विशेषज्ञ मिस्टर रदरफोर्ड स्पेन में मारे ना गए होते तो हम डॉक्टर आसिफ के घर से मिली सीडी में दर्ज सांकेतिक भाषा में लिखे मैसेज को डिकोड करने में अब तक सफलता प्राप्त कर चुके होते। क्या पता उसमें इन जगहों के नाम हो, उन जगह के, उन जगहों के नाम हो जिन्हें आतंकवादी निशाना बनाना चाहते हो, या फिर उन आतंकवादियों के नाम पते ही हो। टेरा, चलने के लिए ज़मीन कभी ख़त्म नहीं होती, केवल कदम ही सही रास्ते की तलाश में कुछ देर के लिए रुक रुक जाते हैं। हमारे कदम भी रुके हैं, मगर सही रास्ता बहुत जल्दी हमारे सामने होगा। होटल हिल्टन। फिलहाल हमारे सामने ही वो होटल है जहां तुम्हारे रहने की व्यवस्था की है Nagraj. ब्रिटेन सरकार ने तुम्हारी देखभाल की जिम्मेदारी मेरे कंधों पर डाली है, तो तुम्हारी सुविधाओं का ध्यान रखना मेरा कर्तव्य है।
Room number triple nine. Thank you. बाहर इतनी फोर्स क्यों है? हालात critical, security alert high level. Nagraj, ये तुम्हारा कमरा है। तुम थके होगे, थोड़ा आराम कर लो। दिमाग को सोचने के लिए थोड़ा विश्राम की ज़रूरत होती है। मैं सिर्फ़ फ्रेश होना चाहूँगा। दस मिनट बाद Nagraj फ्रेश होकर बाहर निकला। ये क्या? कंप्यूटर पहले तो कमरे में नहीं था। हाँ, मंगवाना पड़ा। Nagraj, तुमने कहा था कि ज़मीन कभी ख़त्म नहीं होती और हमारे रुके हुए कदमों को आगे बढ़ने के लिए रास्ता जल्दी ही मिल जाएगा। मैं रास्ता तलाश करने की कोशिश कर रही हूँ। मैं उस सीडी को डीकोड करने की कोशिश कर रही हूँ जिसे पहले मिस्टर मैड्रिक डीकोड करने वाले थे। अब हमारे पास आगे बढ़ने के लिए दूसरा कोई रास्ता नहीं है। Nagraj, तुम्हें मेरी मदद करनी होगी। बस कुछ घंटों की बात है, शायद हमारी कोशिश सफल हो जाए। मुझे लगता है कि तुम समय बेकार कर रही हो। मुझे मेरे ढंग से काम करने दो ठहरा, मुझे जाने दो। तुम चाहो तो इसे डीकोड करने की कोशिश कर सकती हो। मैं तुम्हारी मदद की उम्मीद में ही ये काम शुरू करने का मन बनाया था Nagraj, क्योंकि मैं तुम्हारी क्षमताओं से वाकिफ हो चुकी हूँ। मुझे लग रहा है कि अगर हम दोनों मिलकर करेंगे तो ये काम मुश्किल नहीं होगा। हज़ारों लोगों की ज़िंदगी और मौत का सवाल है Nagraj, और तुम अधूरी जानकारी के बिना क्या करोगे? अगर हम कोशिश करेंगे तो ये काम हो सकता है। इस समय तुम्हारा साथ मेरा आत्मविश्वास बढ़ा बढ़ा, बढ़ाने के लिए काफ़ी है। इस बीच कहीं कोई नुकसान हुआ तो उसका जिम्मेदार कौन होगा? हम उस नुकसान को बचाने के लिए ही काम कर रहे हैं Nagraj. तुम अपना ध्यान इधर लगाओ, कंप्यूटर पर। हम, हमें दो घंटे हो चुके हैं और अभी तक हमारी समझ में कुछ नहीं आया। मैं कॉफ़ी मंगाती हूँ। हेलो, रूम सर्विस, दो कॉफ़ी साथ में कुछ सैंडविच प्लीज़। कॉफ़ी और सैंडविच रिलीफ दे रहे हैं, लेकिन हमारे तीन घंटे ख़राब हो चुके हैं। ठीक चार घंटे बाद, उफ, अब मैं और समय ख़राब नहीं कर सकता। ठीक है Nagraj, कार चलाने वाले हाथ बिना विशेषज्ञता के हवाई जहाज़ तो नहीं चला सकते ना। अब तुम क्या करना चाहते हो? अरे, होटल पर तैनात फोर्स कहाँ गई? शायद कहीं और फोर्स की ज़रूरत पड़ी होगी। क्रिटिकल में अक्सर ऐसा होता है। शायद कोई मैसेज आ रहा है। Nagraj, शहर की लाइफलाइन बिग बैंग अचानक बंद पड़ गई है। बिग बैंग? बिग बैंग एक क्लॉक टावर है। ये सब, ये जब से स्थापित हुआ है तब से कभी एक पल को भी नहीं रुका है। बिग बैंग से लंदन के लोगों की भावनाएँ जुड़ी हुई हैं Nagraj. उसके बंद पड़ जाने से लोगों को अपनी धड़कनें रुकती नजर आ रही हैं। लोग आतंकवादी हमलों के खतरे और उससे होने वाले नुकसान को लेकर आशंकित हो रहे हैं। आतंकवादी ऐसे अवसर का लाभ उठाकर कोई अनहोनी कर सकते हैं, इसलिए मुझे भी वहां पहुंचने को कहा गया है Nagraj, और मैं चार घंटे पहले वहां पहुंचना चाहता था। क्या मतलब Nagraj? वो वीडियोग्राफर बिग बैंग बड़बड़ा रहा था। शायद चेतावनी के रहते वो हमें बिना बिग बैंग का क्लू क्लू ही दे रहा था।
मगर मैं आश्वस्त नहीं था, लेकिन अब मुझे वहाँ भारी गड़बड़ लग रही है। शायद क्लॉक का बंद होना स्वाभाविक ना हो। ओ माय गॉड, अगर ऐसी बात थी तो तुम्हें मुझे पहले बताना चाहिए था। लंदन को किसी भी की बुरी नज़र लग गई है। लंदन के द्वार पर नींबू मिर्ची टांगी। यहाँ तो भारी भीड़ जमा हो चुकी है। सभी क्लॉक के चलने की प्रार्थनाएँ कर रहे हैं। उन्हें प्रार्थनाएँ करने दो। ऊपर बड़ा क्लॉक ऊपर सॉरी ऊपर वहाँ क्लॉक टावर पर वो दोनों कौन है? क्लॉक मैकेनिक सर, मुझे ऊपर जाना होगा। नीचे कोई हंगामा मत करना। अरे ये तो Nagraj है, लंदन आई सुपर हीरो। क्या ये घड़ी ठीक करना भी जानता है? शायद। कौन हो तुम? तुम्हारा काल, Nagraj, जो कि समझ चुका है कि घड़ी क्यों और कैसे बंद हुई। इसे ठीक करने के बहाने ऊपर आने के पीछे तुम्हारा क्या उद्देश्य था? जो काम इन्हें क्लॉक टावर से नीचे उतरने के बाद करना था, अब उसे तुरंत करने की व्यवस्था थी। बिग बैंग बिग बैंग, फोड़ दो फोड़ दो। जान की परवाह मत करो, Nagraj वैसे भी छोड़ेगा नहीं। तुम्हारा दुर्भाग्य तुम रिमोट का इस्तेमाल नहीं कर पाए, पर मैं घूसे का इस्तेमाल ज़रूर करूँगा। धड़ाक! इस बम को बारूदी पेंसिल की चिंगारियों से भी फोड़ा जा सकता है। ये तब भी नहीं फटेगा। अब ये चिंगारियाँ खुद तुम्हें जलाएँगी। आ! तुम्हारा नापाक उद्देश्य कामयाब नहीं होने दूँगा। Nagraj, ये यू के मेड देसी बम है। इसे माल्टोव कॉकटेल कहते हैं। ये बहुत बड़ा धमाका तो नहीं करेगा, मगर तेरे चिथड़े उड़ाने के लिए काफ़ी है। उफ, नहीं, आ! बूम! अच्छा धमाका था। मैं तेरे हाथ नहीं लगूँगा Nagraj. सचमुच वो Nagraj के हाथ नहीं लगा था। इसके, उसके हाथ लगी थी उसकी चीथड़े चीथड़े होती कमीज। चर! उफ! ठीक उसी समय टेरा बम स्क्वाड के साथ ऊपर आ पहुँची। Nagraj, तुम ठीक तो हो ना? कुछ सेकंड्स की देरी हो जाती तो बिग बैंग में इस बार बिगर बैंग हो जाना था। नीचे कूद गए उसके साथी कि मेरे हाथ में छूट गई इस कमीज। मैं मुझे उसका मोबाइल फ़ोन मिला है। इसमें आखिरी कॉल किसी हैरी को की गई है। लेकिन आगे बढ़ने से पहले इस बिग बैंग क्लॉक टावर की घड़ी को चला दूँ। इन लोगों ने घड़ी में अवरोध खड़ा कर दिया था, ताकि फिर घड़ी को ठीक करने के बहाने ये लोग क्लॉक टावर पर चढ़ सके और बारूद फिट कर सके। तुम्हें ये तुम्हें ये सब कैसे पता चला? मैंने नीचे से ही बिग बैंग के डायल में यह छेद देख लिया था। अब नीचे चलो। अरे! क्लॉक फिर से चलने लगी। मुसीबत टल गई। अपशकुन टल गया। Nagraj के रहते कहीं कोई अपशकुन नहीं हो सकता। Nagraj के रहते लंदन के द्वार पर नींबू मिर्ची टांगने की ज़रूरत नहीं। Nagraj हमारे कारण ही बिग बैंग क्लॉक की धड़कनें वापस लौटी। हाँ और साथ ही अमेरिकी रक्षा मंत्री भी सुरक्षित अमेरिका पहुँच गए। ये तुम क्या कर रहे हो? यही कि अमेरिकी रक्षा मंत्री भी उसी हिल्टन होटल में ठहरे थे।
जिसमें तुमने मुझे ठहराया। हाँ हाँ, वो लंदन का बेस्ट होटल है। मुझे उसी होटल में ठहराने और चार घंटे तक सांकेतिक भाषा डिकोड करने का बहाना बनाकर मुझे जबरन वहाँ रोके रखने का क्या सिर्फ़ यही कारण है? नहीं, तुम चाहती थी कि अमेरिकी रक्षा मंत्री की सुरक्षा में कोई कमी ना हो, इसलिए तुमने मुझे वहाँ रखा। तुम चाहती थी कि जब तक रक्षा मंत्री होटल से कूच ना कर जाएँ, किसी भी अनहोनी को रोकने के लिए मैं वहीं रहूँ, इसलिए तुमने मुझे चार घंटे वहाँ रुकने पर मजबूर किया। अपने काम के लिए तुमने मेरा इस्तेमाल किया। तुम्हारी वजह से आज न सिर्फ़ बिग बैंग तबाह हो जाता, बल्कि कई निर्दोष लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे, हाथ धो बैठते। अपनी ड्यूटी को स्वार्थ, अपनी ड्यूटी के स्वार्थ को पूरा करने के लिए तुमने सैकड़ों लोगों की जान को खतरे में डाल दिया। मुझे अफसोस है कि तुम जैसे लोग किसी देश की खुफिया सेवा का हिस्सा हैं। Nagraj सुनो, Nagraj मैं, मुझे छुओ मत, दूर रहो मुझसे। क्या फ़र्क है तुम में और एक आतंकवादी में? Nagraj, उफ, मैं थोड़ी देर के लिए सचमुच स्वार्थी हो गई थी, मगर तुम्हारी नाराज़गी बर्दाश्त नहीं कर सकती। वॉरेन स्ट्रीट स्टेशन पर हैरी से पूछताछ करते समय टेरा का गुस्सा सातवें आसमान पर था। ताक, बताओ, उन लोगों के साथ तुम्हारे क्या ताल्लुकात हैं? बताता हूँ, मुझे मत मारो। उन्होंने मुझे जान से मारने की धमकी दी थी। वे लोग चाहते हैं, चाहते थे कि मैं उनके दो आदमियों को विशेष ऑफिसर ड्यूटी पास जारी करूँ। वो लोग स्टार्टफोर्ड जाना चाहते थे। ऑपरेशन स्ट्रेचर के बारे में कुछ कह रहे थे। विशेष ड्यूटी पास के कारण वो लोग चेकिंग से बच जाएँगे। उफ, उनके पास कुछ था, कोई पैकेट, कोई बैग या कोई खिलौना? हाँ, एक गिफ्ट पैकेट था। फिर इसका मतलब आतंकवादी अगला विस्फोट बहुत जल्दी स्टार फोर्ट के स्टार्ट फोर्ट के हॉस्पिटल में करने वाले हैं, क्योंकि स्ट्रेचर अस्पताल में ही होता है। Nagraj की निगाहें ट्रेन से उतरते उस मुसाफिर पर थी। डॉक्टर जैडो, आप यहाँ लंदन में क्या कर रहे हैं? आप तो स्कॉटलैंड में थी। ओह Nagraj, तुम यहाँ? मैं अलेक्जेंड्रा अस्पताल में एक इमरजेंसी स्पाइनल यानी रीढ़ के ऑपरेशन के लिए आया हूँ। मैं इस ऑपरेशन का विशेषज्ञ हूँ। डॉक्टर आसिफ के लिए तुम्हारी कोशिश का क्या हुआ? मेरी वो कोशिश सफल हुई। वास्तव में कोड वर्ड में वो एक पासवर्ड था जिससे मैंने डॉक्टर आसिफ की उस फाइल को खोला जिसमें उसने अपनी पारिवारिक यादों के बारे में लिखा है। वो एक भावुक इंसान है। वो खुदा को मानने वाला एक सच्चा मुसलमान है। ऐसा शख्स आतंकी कार्रवाई में कार्रवाइयों में शामिल नहीं हो सकता। मैंने ये बात स्कॉटलैंड पुलिस को भी बताई है। मुझे भी उस माँ के आंसुओं में सच्चाई का भाव नजर आता है जो अपने बेटे पर लगे आरोपों से आहत है। मैंने बेहोश पड़े, मेरा बेटा निर्दोष है। माँ का दिल गवाही दे रहा है, उसको किसी सबूत की जरूरत नहीं। मैंने बेहोश पड़े डॉक्टर आसिफ की आँखें देखी हैं, उसकी तड़पती आँखों से निकले आंसुओं की सूखी वो लकीरें देखी हैं जो किसी ऐसे इंसान की आँखों के नीचे नहीं बन सकती जिसे अपने दुष्कर्मों का पता हो। मैं Nagraj हूँ, मुझे स्टेशन पर लगे क्लोज सर्किट कैमरों की रिकॉर्डिंग देखनी। तो तुम तुम Nagraj? कोई भी बहरूपी आकर खुद को Nagraj कहने लगे?
तो उम्मीद करता हूँ कि तुम सांप देखकर डर नहीं रही होगी, मिस मेरा नाम लूसी है। Nagraj को उन दोनों की तलाश थी। मिस लूसी, मुझे पता करना है कि ये दोनों किस स्टेशन पर उतरे हैं। मैं अभी पता करवाती हूँ Nagraj. मैंने हर स्टेशन पर इन दोनों की तस्वीरें इंटरनेट के माध्यम से भेज दी थी। प्रत्येक स्टेशन पर लगी close circuit CC close circuit TV की रिकॉर्डिंग को देखने के बाद लॉर्ड्स स्टेशन से खबर आई है कि इन दोनों को मेट्रो स्टेशन से नहीं उतरते देखा गया है। उनके हाथों में गिफ्ट बैग तब भी था। ट्रेन से वहीं उतरते देखा गया है, उनके हाथों में गिफ्ट बैग तब भी था। यस, मुझे पता था कि हैरी के बारे में कहीं कुछ गड़बड़ है। तुम इन दोनों को ढूंढ रहे हो Nagraj, तो निसंदेह ये अच्छे लोग नहीं होंगे। मगर क्या मैं जान सकती हूँ कि ये दोनों लोग, ये दोनों कौन हैं? थोड़ी देर बाद टीवी पर देख लेना। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं और मिलते हैं MISSION CRITICAL के दूसरे और अंतिम भाग में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद।